सोमवार को होगी भयंकर तबाही शेयर मार्केट में। जी दोस्तों, भयंकर तबाही, भयंकर तबाही सोमवार को शेयर मार्केट में होगी भयंकर तबाही। और भारतीय बाजार खुलते ही nifty 300 से लेकर साढ़े तीन सौ बाजार खुलते ही धड़ाम से होने वाला दोस्तों। और nifty फिफ्टी सत्रह हज़ार दो सौ पचास रुपया, सत्रह हज़ार दो सौ पचास रुपया nifty फिफ्टी। और nifty बैंक छत्तीस हज़ार आठ सौ। चलिए, ये सत्रह हज़ार दो सौ पचास रुपया क्यों आएगा और ये बैंक nifty छत्तीस हज़ार आठ सौ क्यों आएगा, ये हम आपको पूरी एनालिसिस बताते हैं इस वीडियो में। और पहली बार आप आए हैं तो आप intraday tech Mumbai M B A B K Singh के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये आपको बहुत बड़ा काम आने वाला है। हम इस गिरावट की दौर में भी आपको हम बताते हैं, हर दिन बताते हैं कि कौन सा स्टॉक लेकर इंट्राडे में कमा सकते हैं, ऑप्शन फ्यूचर में कमा सकते हैं, long term, short term, medium short term के लिए भी लेकर कमा सकते हैं दोस्तों। थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे, घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये तो होता रहता है। और हम लोग तो देखे हैं, वो भी दौर देखे हैं, हर्षद मेहता क्रैश देखे हैं, उसके बाद ये कोरोना का क्रैश देखे हैं, उसके बाद ये बैंकों का पीएनबी और एक्सिस बैंकों का क्रैश देखे हैं। ये तो छोटी मोटी ये हल्का वायरल बुखार सर्दी हुआ है, थोड़ा बहुत ठीक हो जाएगा। चलिए देखिए एनालिसिस लेकिन पहले कर लेते हैं दोस्तों। nifty फिफ्टी हम पहले रोज़ बोलते हैं, हमेशा बोलते हैं कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, कैसे एनालिसिस करते हैं, Intraday Tech Mumbai इतनी बारीकी से एनालिसिस कैसे करते हैं वो तो ज़रूर आपको जानना चाहिए। तो आप जान लीजिए कि आज क्या होने वाला है दोस्तों। सोमवार को, सॉरी, सोमवार को, सोमवार को बाज़ार खुलते ही, आज 22 तारीख हो गया, 24 तारीख को, 24 को, चौबीस दो हज़ार बाईस, चौबीस एक January दो हज़ार बाईस को बाज़ार खुलते ही nifty फिफ्टी धड़ाम, बैंक nifty धड़ाम, सारे के सारे स्टॉक बहुत भयंकर गिरावट के साथ खुलेगी। लेकिन क्यों खुलेगी वो हम बताते हैं, उसके बाद उस गिरावट में भी कमाई खूब होगी ये भी हम बताते हैं दोस्तों। चलिए, nifty फिफ्टी बंद हुआ था दोस्तों nifty फिफ्टी बंद हुआ था हमारा सत्रह हज़ार छः सौ सत्रह, सत्रह हज़ार छः सौ सत्रह रुपया पंद्रह पैसा में बंद हुआ था दोस्तों, है ठीक है। nifty फिफ्टी बंद हुआ था सत्रह हज़ार छः सौ सत्रह रुपया में। और Intraday Tech Mumbai M B A B K Singh ने बताया था बीस तारीख को कि सत्रह हज़ार पाँच सौ nifty फिफ्टी, तो सत्रह हज़ार पाँच सौ गया, हंड्रेड परसेंट गया। और ये सोमवार को भी ऐसा ही होने वाला है दोस्तों। और देखिए nifty फिफ्टी ये क्लोज हुआ, अब बेस बनाया हुआ ये ये बेस, ये जड़ जड़ तो इसकी बनी थी बहुत मजबूत, लेकिन थोड़ा थोड़ा क्या है ना इसमें वो दीमक और चींटी लगे, जैसे जड़ों में चींटी और, और, और दीमक लग लग जाते हैं, तो थोड़ा सा उसको लापरवाही हो गया हम लोग। और ये नेचुरल उसमें जो केमिकल वाला जो खाद है या केमिकल की जो फर्टिलाइज़र है वो नुकसान कर रहा है और जीवन के लिए ज़्यादा चीनी और ज़्यादा नमक जैसे नुकसान करता है। उसी तरह nifty फिफ्टी को भी ये जड़ जो बनाया है सत्रह हज़ार छः सौ तीन रुपया, सत्रह हज़ार छः सौ तीन रुपया तिरपन पैसा का, सत्रह हज़ार छः सौ तिरपन, छः सौ तीन रुपया, सत्रह हज़ार छः सौ तीन रुपया का ये बेस्ट nifty बना। इसके जड़ों में ये दीमक चींटी लग गए हैं और ये खखला कर रहे हैं। और ये सपोर्ट जो इसका है दोस्तों, रेजिस्टेंस की तो बातें छोड़ दीजिए, सिर्फ आप सपोर्ट की बात करेंगे और रेजिस्टेंस की बात करने से कोई फ़ायदा भी नहीं है, इसलिए कि हम जानते हैं और आपको भी मैं बताता हूँ। ये बाज़ार खुलते ही जैस बाज़ार खुलते ही सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार पाँच सौ की तरह दौड़ेगा, सपोर्ट तोड़ेगा। सत्रह हज़ार पाँच सौ का जो सपोर्ट है दोस्तों, सत्रह हज़ार पाँच सौ का जो सपोर्ट है ये तोड़ेगा। सत्रह हज़ार छः सौ सत्रह के बाद भी सीधे सौ रुपया तो बाज़ार खुलते ही तोड़ेगा, उससे ज़्यादा भी खोल सकता है। उसके बाद ये सत्रह हज़ार तीन सौ अस्सी रुपया, फिर ये सत्रह हज़ार तीन सौ इक्यासी रुपया का सपोर्ट तोड़ेगा, सत्रह हज़ार तीन सौ इक्यासी रुपया का सपोर्ट तोड़ेगा और ये आ जाएगा दोस्तों सीधे सत्रह हज़ार दो सौ पचास रुपया। nifty फिफ्टी सत्रह हज़ार दो सौ पचास रुपया। इसके पहले दस दिन पहले का हमारा वीडियो देखेंगे तो हमारा टारगेट था nifty फिफ्टी का दोस्तों सोलह हज़ार सात सौ सत्तर और ये सोलह हज़ार सात सौ सत्तर रुपये की तरफ बढ़ रहा है। हमने January का इकतीस January का हमने कॉल ले रखा है और ये सोलह हज़ार सात सौ सतहत्तर रुपये की तरफ बढ़ रहा है। बहुत ही खुशी हो रही है हमें कि बहुत जल्दी सत्रह हज़ार दो सौ पचास आ गया, सत्रह हज़ार दो सौ पचास आ गया।
अब आए ना आए, देखिए दोस्तों ये शेयर मार्केट है और share market without risk no profit any business any areas any scope. सत्रह हज़ार दो सौ पचास, seventy thousand two two hundred five hundred minus सोल sixteen thousand seven hundred seventy seven, sorry seventy seven seventeen thousand two hundred fifty minus sixteen hundred seven hundred seventy two, four four eighty. अब रह गया चार सौ अस्सी रुपया। हमारा जो टारगेट है, अगर सोमवार को सत्रह हज़ार दो सौ अस्सी आ जा, दो सौ पचास गिरता है तो चार सौ अस्सी रुपया का और गिरावट होना बाकी है दोस्तों। लेकिन एक फाइनल आपको रिपोर्ट बता दें, nifty फिफ्टी सत्रह हज़ार दो सौ पचास ये हमारी एनालिसिस और हमारी जो स्ट्रेटजी बता रही है कि nifty nifty फिफ्टी सत्रह हज़ार दो सौ पचास और nifty बैंक nifty बैंक अड़तीस, सॉरी, छत्तीस हज़ार आठ सौ। जी दोस्तों, ये दोनों फिगर आराम से याद कर लीजिए। और क्यों ये हुआ nifty फिफ्टी और ये बैंक nifty, तो आइए सबसे पहले हम जानेंगे कि ये डाउ जोन्स जो यूरोपीय मार्केट की जान शान और पूरी दुनिया का जो स्टॉक मार्केट है, बहुत बड़ा स्टॉक है। और ये समझ लीजिए कि फोर हंड्रेड फिफ्टी डॉलर, चार सौ पचास डॉलर की गिरावट के साथ वन पॉइंट थ्री परसेंट गिरावट के साथ ये माइनस में Dow Jones four fifty, four hundred fifty dollar, चार सौ पचास रुपये की डॉलर के साथ एक one point three zero percent गिरावट, भयंकर गिरावट, तूफानी गिरावट आई दोस्तों, जो बचना मुश्किल हो गया। और ये दूसरी तरफ नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका की जो स्टॉक मार्केट है, दूसरी तरफ S and P, S and P five hundred जो है, S and P five hundred ये भी दमस, सम, दोस्तों वन पॉइंट एट नाइन, लगभग दो परसेंट से थोड़ा सा नीचे, ये minus one point eight nine percent, ये भी लाल निशान में बंद हुआ। Close in red mark of S and P five hundred four thousand three hundred nine ninety seven point nine four percent dollar minus Eighty four eighty four point seven nine, चौरासी डॉलर के माइनस में ये बंद हुआ दोस्तों। S N P five hundred close in red minus one point eight nine percent, four thousand three nine ninety seven point nine four dollar. ये अमेरिकी बाज़ारों की गिरावट के कारण ही हमारा शेयर मार्केट ही नहीं, पूरी दुनिया के शेयर मार्केट, चाहे जापान, चीन, Burma, Australia, Switzerland, Nagaland, sorry England, London London, पंडन, संडन, कंडन, मंडन, सब जा जितना भी है A to Z market blast होके ये शेयर मार्केट गिर गया। और दूसरी तरफ मैं दोस्तों, आप जानते होंगे कि ये जो ये जो अब नेक्स्ट अगला जो अमेरिकी एक्सचेंजेस का की जान होती है, जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल से संबंधित कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर की दुनिया में नैस्डैक, नैस्डैक, हमको ये कहने में बहुत मज़ा आता है दोस्तों, इसीलिए मैं एक्साइटेड के साथ, बहुत जोश के साथ कहता हूँ, Nasdaq, Nasdaq is the biggest index of the America stock market. और डिपेंड पूरी दुनिया इस पे डिपेंड रहती है दोस्तों। एप्पल जैसे ये स्टॉक जो है इसमें लिस्टेड है, इसी के लिए हम ज़्यादा इसको जोश के साथ कहते हैं। और यही कारण है कि nifty फिफ्टी जो है भयंकर गिरावट, 400 के आसपास की गिरावट होने वाली है nifty में। और चलिए मैं बता दूं कि नैस्डैक का क्या स्थिति है दोस्तों। Minus minus three hundred eighty four point one, sorry eighty five, eighty five one zero percent minus red in close in red mark Nasdaq तीन सौ पचासी डॉलर माइनस में बंद हुआ, two point seven two percent. आप समझ लीजिए कि nifty का क्या हाल होने वाला है दोस्तों। nifty तो भयंकर सोमवार को बाजार खुलते ही पहले तो आएगा 200 धड़ाम से गिरेगा, उसके बाद 400 होगा, उसके बाद हो सकता है कि ये, ये 16,800 भी, भी पहुंच जाए, 900 पहुंच जाए, कोई ठीक नहीं है दोस्तों। इसलिए कि ये भयंकर गिरावट पूरी दुनिया में शुरू है। तो अब सोमवार को कोई भी नहीं रोक पाएगा। चलिए दोस्तों, इस गिरावट के दौर में क्या करेंगे हम, कौन सा स्टॉक लेंगे और कौन सा स्टॉक इंतज़ार करेंगे। तो सबसे रणनीति यही है दोस्तों कि आराम से आराम से हम पूरा अब इसको लगने में तीन महीना, अब तीन महीना जब बीमार पड़ जाता है दोस्तों आदमी, शरीर जब अस्वस्थ हो जाता है तो दवा खाते खाते कमजोरी आ जाती है, फिर उसके बाद स्वस्थ होने में उसको टाइम तो लगता ही लगता है। तो आप जान लीजिए कि भारतीय शेयर मटा मार्केट को अब अगले तीन महीने तक समझ लीजिए कि मार्च तक अब टाइम लगेगा इसको स्वस्थ होने में, दौड़ने में, तो इसका इंतज़ार करेंगे। और ये सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि दुनिया के लोगों, दुनिया में लोगों के पास जो पैसा शेयर मार्केट में अगर वो आए हैं और इस गिरावट में जो नादान है, जो नहीं जानते हैं, तो क्या करते हैं, और गवर्नमेंट सरकार, पूरी दुनिया की जो भी सरकारें हैं, वो अर्थव्यवस्था और वित्त मंत्रालय, वित्त मंत्री आपको एक आपको एक और बता देते हैं। ये हमारे सिस्टम में तो नहीं आता है, लेकिन हम बता बताना चाहेंगे आपको कि आपके पॉकेट में कितना पैसा है, आपकी तिजोरी में कितना पैसा है, आपके छुपाए हुए कितने पैसे हैं जो आप कैश में रखे हैं, या तो क्या करते हैं गवर्नमेंट आपको इस गिरावट की दौड़ में ये जानना चाहती है कि आप कितना माल छुपा के रखे हैं। अगर ये गिरावट है, आपने शेयर लिया, सपोज ये शेयर लिया है आपने सौ रुपया का और ये गिर गया पचास रुपया हो गया, तो आप कहेंगे अरे बाप रे किसी तरह अब अब क्या है कि सरकार तो नहीं जानती कि आप पैसा कितना छुपा के रखे हैं, तो आप क्या करेंगे, इसलिए तो आप क्या करेंगे कि पैसा वो निकाल के सेविंग अकाउंट में डालेंगे और सेविंग अकाउंट से उस शेयर खरीदेंगे। तो शेयर जब खरीदते हैं दोस्तों तो सारे आपकी पोल खुल जाती है कि आपके पेट में कितने छुपे हुए हैं और आपने क्या रात को खाया था। वो जब जाएंगे, अब उस जगह का नाम नहीं लेंगे तो पता चल जाता है कि हाँ आपने क्या-क्या खाया था, कितना खाया था। तो सरकार को सब पता चल जाती है कि अभी हमारे देश में क्या स्थिति है या विदेशों में पूरी दुनिया की क्या अर्थव्यवस्था होगी। तो इस गिरावट को होना भी एक लाजमी है और ऐसी गिरावट ये लाइफ टाइम ज़िंदगी में होती रहेगी। कोरोना आए या ना आए, ये जान लीजिए हंड्रेड परसेंट हर तीन महीना पे ये सब होता रहेगा कि हमारे देश में या देश के बाहर से कितने पैसे और कितने लोग आते हैं और कितने पैसे बनाते हैं, इसलिए कि सारा टैक्स लगता है इसमें दोस्तों। चलिए, बहुत बड़ी बात हो जाएगी, आपको बहुत सी चीज़ सीखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हमारा रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, सारा चीज़ कोई बताएगा नहीं, कोई भी हो। और दूसरा वीडियो हमारा आएगा दोस्तों, सोमवार की बात M B A B K Singh के साथ, Monday talk with M B A B K Singh, hundred percent सटीक और सही और एक ऐसा सवाल जो आपको झकझोर के रख देगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और वो आप बता दें आपको क्या होगा कि सोमवार की बात M B A B K Singh के साथ में कंपनी क्यों नहीं बताती है कि हम नाम क्यों बदल रहे हैं, कंपनी क्यों नहीं बताती है कि हम जो आज हमारा जो फाइनेंस है, क्या स्थिति है, कंपनी क्यों बंद ये नहीं बताती है कि हम पे केस क्यों हुआ, कंपनी क्यों नहीं बताती है कि हमारा नाम बदलने के पीछे क्या कारण है दोस्तों, और कंपनी में कितना मुनाफा हुआ, कितना लॉस हुआ, ये सारे शेयर मार्केट के शेयर होल्डर को जो हर एक आदमी का अधिकार है, एक शेयर खरीदे चाहे एक लाख शेयर खरीदे, कंपनी को बताना पड़ेगा कि नाम क्यों बदला, और नाम बदलने के बाद उसको सूचना देना बहुत ज़रूरी है। और ये बड़े-बड़े जो चैनल वाले हैं, जो ये मगरमच्छ, इनको पूछना चाहिए कि कंपनी नाम बदलती है तो जितने भी शेयर धारक हैं उनके पास उनको ज़रूर उनको बताना चाहिए कि हमने नाम बदल दिया है और इस नाम से अब हम जाने जाएंगे। तो ये या तो ये दलाल नहीं बता, दलाल मतलब ब्रोकर जो है वो नहीं बताते, और ये ब्रोकर, ब्रोकर जो है कंपनियों के साथ मिलकर बहुत बड़ा खेल कर, करते हैं। चलिए तो सोमवार की बात एम बी ए बी के सिंह के साथ में बताते हैं पूरी डिटेल्स और कहानी कि क्या माजरा है कंपनियों को नाम बदलने में और काम बदलने में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।